आज जो मज़ेदार और आसान तरीन recipe आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ वो coconut cookies की है। हम में से अक्सर लोग जो है बहुत शौक से खाते हैं और बेकरी से जो है वो इंतहाई महंगे मिलता है। घर पे आप इसको कम इंग्रेडिएंट के साथ बहुत ज़्यादा मिकदार में बना सकते हैं। बिना ओवन के बनाएंगे, सारे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी, तो recipe को जो है आपने एंड तक देखने हैं। अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel kitchen with zam. तो coconut cookies की वो recipe शेयर करने लगी हूँ जो कि बहुत ही कम मिज़ाह के साथ बनेगी और टाइम टेकिंग recipe नहीं है, बिना ओवन के बनाने लगे हैं। वन फोर्थ कप मैंने इसमें डेसिकेटेड coconut लिया है, पिसा हुआ खोपरा, एक कप मैदा लिया है, वन फोर्थ कप मैंने रूम टेम्परेचर पे बटर लिया है, one fourth cup icing sugar लिया है, दो से तीन टेबल स्पून दूध लिया है। सबसे पहले करना क्या है कि हमने बाउल में जो है आइसिंग शुगर और रूम टेम्परेचर पर जो बटर था, दोनों की क्वांटिटी वन फोर्थ कप है, वो हमने डाल देना है। इन दोनों को आपने अच्छे तरीके से मिक्स करना है। अब इसके लिए आप लोग चाहें तो इलेक्ट्रिक बीटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आपके सामने जो है मैं इसको स्पैचुला की मदद से मिक्स करके दिखाऊंगी। मिक्सिंग आपने इतनी देर तक करनी है कि इसका कलर थोड़ा सा लाइट हो जाए, फ्लफ़ी से हो जाए, क्रीमी सा इसका टेक्सचर हो जाए। तो आप लोगों के सामने ही करूँगी मैं, इसलिए इसको डिटेल से इस स्टेप को दिखा रही हूँ कि बिल्कुल भी कोई मुश्किल नहीं है अगर आप लोगों के पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है। अब देखें, मैंने इसको इतनी देर तक मिक्स किया था कि दोनों चीज़ें अच्छे से जो है इसमें मिक्स हो चुकी हैं। चीनी डाली थी और बटर डाला था, दोनों जो है यकजान हो चुकी हैं और यहाँ पे जो है वो उसका लाइट सा कलर हो गया है। अब हमने इसमें बाकी चीज़ें जो है ऐड करनी है। शर्त यह है कि आपका जो बटर है ना वो रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए, फ्रिज का बटर आपने यूज़ नहीं करना। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ कि इसका कलर जो है वो लाइट हो चुका है। इतनी देर तक आपने इसकी मिक्सिंग करनी है। यहाँ पे जो है मैंने वन टीस्पून इसमें वनीला एसेंस डाल दिया है। साथ ही अब हमने इसमें जो है one fourth cup desiccated coconut डाल देना है, पिसा हुआ खोपरा। अच्छे तरीके से इन सारी चीज़ों को हमने मिक्स कर लेना है। अब मैंने एक कप मैदा लिया था और उसको हमने छान के इसमें शामिल करना है। थोड़ा थोड़ा करके हमने इसमें डालते जाना है और साथ साथ जो है उसको छानते जाना है। आप यकीन कीजिए इतने जो है वो क्रंची से बनते हैं ना, बहुत ही ज़्यादा अंदर से सॉफ्ट होते हैं और ऊपर से जो है वो क्रंची से होते हैं biscuit. तो आप लोग जो है वो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब मैदा डालने के बाद मैंने इसको अच्छे से मिक्स किया था और साथ ही मैंने इसमें हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर भी ऐड किया था। मैदे में को जब मैं छान रही थी तो उसी में मैंने हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर भी ऐड किया था। अच्छे से हमने इसको मिक्स करना है कि इसकी जो शक्ल है ना ब्रेड क्रम्स की तरह हो जाए। ये देखिए आपको दिखाती हूँ। और इसके साथ ही अब जो दो से तीन टेबल स्पून हमने दूध लिया था वो थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करना है और साथ साथ आपने इसको मिक्स करते जाना है। अब ये जो biscuit या cookies वगैरह जो हम बनाते हैं ना, उसकी डो को आपने जो है गूंदना नहीं होता, उसको सिर्फ आपने मिक्स करना होता है। तो ये वाला काम आपने नहीं करना कि आप उसको जो है आम डो की तरह जो है गूंदें, गूंदना नहीं है, सिर्फ आपने तमाम इंग्रेडिएंट्स को जो है मिक्स करना होता है। अब यहाँ पे मैंने एक टेबल स्पून ले लिया था और उससे जो है मैंने इक्वल आपके साइज़ पे बनेंगे, इसमें से बॉल्स बनाने हैं और इस तरह से आपने इसको फ्लैट करते जाना है हथेली की मदद से। डो आप देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ है, इसमें कोई क्रैक्स वगैरह नहीं आ रहे हैं जो मैं इसके cookies बना रही हूँ। और यहाँ पे जो है पिसा हुआ खोपरा रखा था और उसमें मैंने इसको इस तरह से कोट करते जाना है।
तो इस तरह से मैंने जो है वन बाय वन cookies बना के रेडी कर लिए थे। ये देखिए कितने सारे बन गए हैं। अब मैं इसको जो है विदाउट ओवन बना रही हूँ। पतीले में बेकिंग एक ट्रे ली थी, डिश ले लें जो भी है, उसमें आपने बटर पेपर लगाना है। पतीले को आपने पंद्रह मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर प्रीहीट करना है और फिर आपने स्लो फ्लेम पर इसको 20 से 25 मिनट के लिए या ज़्यादा से ज़्यादा 30 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर बेक कर लेना है। अच्छे से बेक हो जाते हैं। मैं आपको नीचे से भी दिखाऊंगी इसका कलर कि बिल्कुल भी जले नहीं है, बहुत ही अच्छा सा कलर आया है। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ। और इतने ज़्यादा क्रंची और बने हैं ना, अंदर से सॉफ्ट और ऊपर से ऐसे क्रंची से हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की recipe पसंद आई है। recipe पसंद आई है तो लाइक और शेयर करना बनता है, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली आसान तरीन वीडियो recipe आपको बर वक्त मिल सके। आज के बाद आप coconut cookies बाज़ार से नहीं लेंगे बल्कि घर पे ही बनाएंगे। जल्द मिलूंगी नई recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।